आज हम जानेंगे कि ब्रिटिशर लोगों ने कैसे इंडियन resources को एक्सप्लॉइट किया है, ठीक है? तो एक्सप्लॉइट का मतलब ये होता है कि किसी चीज़ को बर्बाद करना बस अपने फ़ायदे के लिए, ठीक है? तो अगर आपको इसका एक हिंदी वर्ड पता हो, exploit is equal to one word, जैसे प्रतिशोध इंग्लिश में कहेंगे रिवेंज, ऐसे एक्सप्लॉइट का अगर आपको वन वर्ड आंसर पता है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए, ठीक है? एक्सप्लॉइट का मीनिंग क्या, मतलब हिंदी में क्या कह सकते हैं, ओके? आज हिंदी दिवस भी है, चौदह चौदह सितंबर है ना, तो हिंदी दिवस के दिन आपको ये बताना चाहिए। आजकल हम सारी हाई स्कूल में मैंने सारी स्टडी इंग्लिश में की है, हिंदी में करी नहीं है। इंग्लिश का एक बेनिफिट है कि अगर आपको इंग्लिश आती है तो आप बाहर जॉब जगह में जॉब कर सकते हो, अगर किसी को लेबर की ज़रूरत पड़े तो, ठीक है? तो कम्युनिकेशन स्किल्स इंग्लिश होनी चाहिए, बस हिंदी भी ज़रूरी है क्योंकि हिंदी में बहुत कुछ है, अपनी मातृभाषा तो आनी ही चाहिए, ठीक है? तो ऐसे मुझे आती है, बस ये एक्सप्लॉइट का हिंदी वर्ड नहीं आ रहा था, वन वर्ड पता है तो बताइए, ठीक है? तो एक बार रीड करते हैं, क्वेश्चन क्या है, give an example to show how the British exploit Indian resources. तो इंडियन resources को उन्होंने कैसे एक्सप्लॉइट किया, तो इसका एग्जाम्पल बहुत ईजी सा है कि इंडिया जो ब्रिटिशर लोग थे लेबर्स को फोर्स करते थे इंडिगो और कॉटन को ग्रो करने के लिए, और वो माल भी जो खरीदते थे वो सस्ता माल खरीदते थे, ठीक है, चीपर कॉस्ट में खरीदते थे, ठीक है। उसके बाद जो वो लाते भी थे बेचने के लिए कोई टैक्स नहीं पे करते थे, ठीक है। अगर कोई भी चीज़ आप यहाँ पर जैसे कोई भी कंपनी आती है, जैसे डोमिनोज अपना माल बेचेगी तो उन्हें टैक्स देना पड़ेगा गवर्नमेंट को, एक बिल पास होता है ना, ये इनलीगल हो जाता है। अगर आप छुपके से कोई चीज़ बेच रहे हो तो वो इनलीगल है, कोई कंपनी छुपके से वो चीज़ बेच रही है तो वो इनलीगल है। एक बिल पास होगा तो उसका जो प्रॉफिट होता है, आधा प्रॉफिट उनके पास जाता है, वो परसेंटेज की बात होती है, ठीक है। तो एक बार रीड करते हैं और उसके बाद वो जो माल बेचते थे वो बहुत कॉस्टली भी बेचते थे। तो देखते हैं क्या कह रहा है, क्या क्या लिखा है। Indians were forced to exploit, exploit, x, ए, क्या कह रहा हूँ, प्रोनाउंसिएशन भी नहीं हो रही। Indians were forced to export, export मतलब बाहर माल बेचना। अब ये भी हिंदी में जो टर्म है अगर पता है तो बताइए। टू एक्सपोर्ट रॉ मटेरियल, कच्चा माल, जैसे कॉटन और इंडिगो। इंडिगो, इंडिगो ग्रो करने के लिए तो वहाँ पर भूखमरी आ गई थी कोलकाता में, ठीक है। तो वो एक्स-, एक्सपोर्ट कह रहा, हाँ एक्सपोर्ट, एक्सप्लॉइट सुना दे रहा है, एक्सपोर्ट करवाते थे raw material at a cheaper cost. Cheaper मतलब सस्ता, ये तो सब मुझे आता है, चीपर मतलब सस्ता, जो सस्ता माल वो बेचते थे at cheaper cost and import मतलब जो इंपोर्ट करते थे, हमारे कंट्री में जो हमारा माल आ रहा है इंपोर्टेड माल जो आ रहा है, उसे कहते हैं इंपोर्टेड मतलब आना। तो जो इंपोर्टेड रेडीमेड माल आता है, उसमें कोई भी टैक्स फ्री नहीं करते एट अ ड्यूटी फ्री और नॉमिनेटेड ड्यूटी मतलब कोई भी टैक्स नहीं दे रहे फ्री ऑफ़ कॉस्ट में वो माल यहाँ पर बेच रहे हैं। जो प्रॉफिट आ रहा है वो सारा प्रॉफिट अपने पास ही ले जा रहे हैं। तो उनने ही ऐसे बर्बाद किया है इंडिया को और अपना प्रॉफिट कमाया है। तो कोई डाउट हो तो कमेंट करके मुझसे पूछिए। बीच में मैंने ज़्यादा ही लेक्चर दे दिया था तो हिंदी, इंग्लिश, लोकल लैंग्वेजेस में भी आपको अगर आंसर पता हो चीप को हिंदी और क्या कहते हैं, जैसे सस्ता कह सकते हैं और क्या कह सकते हैं चीप को, सस्ते के अलावा और चार शब्द यहाँ पर आ गए हिंदी के, ठीक है, तो बताइए। और इंडियन resources, resources को भी कहते हैं माल, ठीक है। तो कोई डाउट हो तो कमेंट करके मुझसे पूछिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे आप बहुत कुछ सीख सके। So bye bye and have a nice day.